हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? कक्षा आठ हिंदी की प्रकरण नंबर पाँच में हम अध्ययन करने जा रहे हैं। देखिए, अगले विभाग में हमने पार्ट वन में डॉक्टर अब्दुल कलाम के जीवन से साक्षात्कार करके उनके साथ प्रश्नोत्तरी करके हमने कुछ जानकारी प्राप्त की थी। आज हम पार्ट टू हिंदी कक्षा आठ प्रकरण नंबर पाँच और पार्ट टू में हम और प्रश्नोत्तर की ओर बढ़ेंगे आगे। हाँ, देखिए विद्यार्थी मित्र, सवाल बाल मन के हैं, मतलब आपके जैसे विद्यार्थियों के कुछ प्रश्न हैं, उसके उत्तर हमारे महामहिम डॉक्टर अब्दुल कलाम प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं कि जो भी बच्चे आपसे मिलते हैं, बच्चे प्रश्न पूछते हैं कि जो भी बच्चे आपसे मिलते हैं कहते हैं कि वह विश्व में प्रसिद्ध होना चाहते हैं और कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर और कोई वकील आदि सब बड़े-बड़े स्वप्न लेकर आते हैं और ऐसा बनना चाहते हैं, तो क्या हम बन सकते हैं? ऐसे प्रश्न डॉक्टर अब्दुल कलाम से बच्चे पूछ रहे हैं। तो डॉक्टर अब्दुल कलाम कह रहे हैं कि क्यों कोई किसान, मजदूर, कलाकार, दस्तकार, ये सभी भी तो हमारे राष्ट्र के अभिन्न अंग हैं। क्यों कोई किसान बनना नहीं चाहते? क्यों कोई मजदूरी करना नहीं चाहते? क्यों कोई अपना आर्ट, अपनी टैलेंट, अपनी कला को आगे बढ़ाना नहीं चाहते? अभी आपको पता है ना, आ, हमारे राष्ट्र के बड़ा प्रधान जो है उस उन्होंने आत्मनिर्भर बनने की बात की है। विद्यार्थी मित्र, मतलब हमारे पास जो हमारी टैलेंट है, हमारे पास हमारी जो कला है, आर्ट है, उसको हमें और आगे ले जाना है। तो कहते हैं राष्ट्र के निर्माण में ये सब हमारे अभिन्न योगदान देने वाले हैं। अच्छा, ओके, तो आप कहते हैं कि भारत 2020 तक विकसित राष्ट्र बन जाएगा और उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती क्या है? निरंतर बढ़ती जा रही जनसंख्या, हमारे देश की बेरोजगारी, ये जो सारी समस्या हैं, वह कहते हैं पहले डॉक्टर अब्दुल कलाम कह के गए हैं, उन्होंने कहा है कि 2020 तक ये सारी समस्याओं से हम धीरे-धीरे समाप्त करके आगे विकास की ओर बढ़ सकते हैं।
और खास करके हमारे विकास में, हमारे प्रोग्रेस में, हमारी उन्नति में सबसे कोई अवरोधक कोई समस्या है तो वह है हमारी जनसंख्या। उसको रोकने का अचूक औषधि है। हमें विकास करना है तो हमारी जनसंख्या को हमें रोकना पड़ेगा। इस प्रकार कहते हैं कि हमें शिक्षा पर भी ज़्यादा जोर देना है और ख़ास कर स्त्री शिक्षा की ओर हमें अधिक जानकारी या अधिक स्त्रियाँ या तो हमारी बच्चियाँ अधिक अच्छे से पढ़े, इस तरह से हमें विकास की ओर आगे बढ़ना है। तो कहते हैं कि स्त्री शिक्षा को हम और जोर दें और इससे जैसे कहा ना, जनसंख्या को हमें रोकना है तो उनका बहुत सुंदर सूत्र है कि छोटा परिवार, सुखी परिवार। और आपको ऐसा क्यों लगता है कि 2020 तक भारत एक विकसित राष्ट्र बन सकता है? आपने किस तरह से ये आ, सब जानकारी हमें दी है? तो उन्होंने उस समस्या को सुलझाने के बाद कहा है कि हमारा देश जो है 2020 तक काफ़ी प्रोग्रेस करेगा। तो विद्यार्थी मित्र, यहाँ हमने डॉक्टर अब्दुल कलाम के साथ साक्षात्कार करके इंटरव्यू में हमारे सारे बच्चे जो हैं, बच्चों ने डॉक्टर अब्दुल कलाम से कुछ प्रश्न पूछे थे। इसीलिए लेसन का नाम है सवाल बालमन के जवाब महामहिम राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम के जवाब हैं। और उन्होंने कहा कि भारत की जो जनसंख्या है एक अरब से ज़्यादा हो गई है और चौपन करोड़ लोग जो हैं 25 वर्ष से कम हैं, यानी हमारे पास युवा शक्ति ज़्यादा है। तो इस युवा शक्ति हमारी राष्ट्र शक्ति है, हमारा यंग जनरेशन, हमारा फ्यूचर, उनको हमें और आगे ले जाना है और इसी तरह हम प्रोग्रेस करेंगे, विकास करेंगे और एकता से हम इस प्रकार आगे बढ़ सकते हैं। हमारे प्र, आ, पास प्रचुर मात्रा में आधुनिक साधन हैं। हमारे पास आ, बहुत से ऐसे हम लोग साइंस में हर क्षेत्र में प्रोग्रेस कर रहे हैं, विकास कर रहे हैं, तो हमारे पास इनफ, जैसे कहते हैं ना, बहुत हमारे पास सुविधा है और हम इस प्रकार आगे बढ़ सकते हैं। वे अपना लक्ष्य आखिर कैसे प्राप्त करेंगे? मतलब हम हमारे जीवन में लक्ष्य प्राप्त करना हो तो आगे कैसे बढ़ सकते हैं? यह भी एक विद्यार्थी का प्रश्न था कि जीवन में लक्ष्य प्राप्त करना है, हमारे एम, हमारे उद्देश्य तक आगे बढ़ना है तो हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं? इसी प्रकार एक प्रश्न विद्यार्थी का है, देखते हैं डॉक्टर कलाम उसका क्या उत्तर देते हैं।
कि आपको School से ही, School में पढ़ाई में अच्छा प्रदर्शन करना है, छात्रवृत्ति मिलती है और जब आप छोटे हो, जैसे कहते हैं ना फिफ्थ सिक्स स्टैंडर्ड में, डॉक्टर अब्दुल कलाम जब सिक्स स्टैंडर्ड में थे तब से उसने सोच लिया था कि मैं साइंस के क्षेत्र में आगे बढ़ूंगा। तो इस प्रकार उच्च शिक्षा के लिए भी हमें सरकार की तरफ से छात्रवृत्ति यानी स्कॉलरशिप और लोन मिलती है बैंक से। तो इस प्रकार आप अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए सरकार की मदद भी कर सकते हैं या सरकार आपकी मदद कर सकती है। भारत को विकसित राष्ट्र बनाने में राजनीतिज्ञ यानी पॉलिटिशियन की क्या भूमिका है, यह प्रश्न पूछा है एक विद्यार्थी ने। तो कहते हैं कि देखिए ये हमारे पॉलिटिशियन हैं, पहले के हमारे राष्ट्र पिता महात्मा गांधी, और इसी का आधार लेकर कहते हैं कि वर्तमान राजनीतिज्ञों को भी आज के वर्तमान करंट अभी प्रेजेंट जो पॉलिटिशियन है उनको कठिन परिश्रम, उत्कृष्टता और पारदर्शी, पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, तो ट्रांसपेरेंसी से, मेहनत से, लगन से काम करेंगे तो हमारा देश विकास करेगा, प्रोग्रेस करेगा और हम गरीबों को या बेरोजगारों को और आगे बढ़ाकर हम भारत देश का उत्थान यानी विकास, प्रोग्रेस कर सकते हैं। रक्षा की दृष्टि में यानी सुरक्षा की दृष्टि में भी सोचना है। देखिए विद्यार्थी मित्र, हर एक तरह से बच्चों ने प्रश्न पूछा है, शिक्षा के क्षेत्र में या विज्ञान के क्षेत्र में, अभी रक्षा के क्षेत्र में हम कैसे अपना विकास कर सकते हैं। आपको पता है ना, कुछ ही दिनों पहले हमारे देश ने कुछ फाइटर प्लेन्स खरीदे हैं, पता है ना उस प्लेन का नाम क्या है? यस, वेरी गुड, राफेल, ठीक है। तो ऐसे रक्षा के क्षेत्र में भी हमने बहुत प्रोग्रेस किया है और कहते हैं 2020 तक हम वहाँ भी प्रोग्रेस करेंगे और खासकर महिलाओं को भी इन्वॉल्व करेंगे। महिलाएं भी हमारे आ, सेना में भी शामिल है, वह भी सुरक्षा के लिए तैयार हैं। इस प्रकार 2020 में रक्षा के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योगदान सभी लोगों का होगा और हम सभी तरह से विकास करेंगे। आगे कहते हैं कि सशस्त्र सेनाओं में, देखिए सेना में भी महिला, पुरुष के साथ महिलाओं का भी योगदान है, कोई भेदभाव नहीं रहेगा, इक्वली दोनों देश की रक्षा के लिए आगे बढ़ेंगे। इस प्रकार हम तीनों सेनाओं में भी पर्याप्त महिला अधिकारी हैं, महिला ऑफिसर हैं और हमारे देश में वो भी फाइटर प्लेन चलाती हैं और बहुत अच्छे से देश की सुरक्षा में आगे बढ़ते हैं।
क्या हम, एक बच्चे का प्रश्न है कि क्या हम अति विशिष्ट व्यक्तियों के दौरे पर हो रहे अनावश्यक खर्च को कम कर सकते हैं? यानी पॉलिटिशियन है या हमारे बड़े बड़े नेता या कोई बिजनेसमैन है जो बहुत सारे खर्चे करते हैं, वह खर्चे अगर हम कम कर दे तो हमारा देश और विकास कर सकता है। क्या आपको ऐसा लगता है? तो उसका उत्तर डॉक्टर अब्दुल कलाम क्या देते हैं कि ठीक है, हम जानते हैं। सबसे पहले उन्होंने शुरुआत विद्यार्थी मित्र अपने ओर से की है। उन्होंने कहा कि ये मंच पर कुर्सियां लगी हैं, बड़ी बड़ी कुर्सियां, बड़ा बड़ा मंच सजाया हुआ होता है, पर वह एक सिंपल सामान्य सी चेयर पर बैठे हैं। उन्होंने कहा कोई फिजूल खर्च नहीं, कोई वेस्ट नहीं करना है पैसे का। इसीलिए कहते हैं कि इस प्रकार तुम देखते हो मैंने ही शुरुआत की है कि हम कोई फिजूल खर्च नहीं करेंगे, सिंपल सोबर। ऐसे हमारे महामहिम राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम कहते हैं कि अगर हम ऐसे खर्चे कम कर देंगे तो देश के विकास में और ज़्यादा फायदा हो सकता है। इस प्रकार डॉक्टर अब्दुल कलाम, उसका पूरा नाम आप जानते हो, अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन कलाम। बच्चों के कोई भी प्रश्न हो या किसी के भी कोई भी प्रश्न हो, उसका उत्तर देने के लिए वह तुरंत तैयार थे। ऐसे महामहिम डॉक्टर अब्दुल कलाम के साथ साक्षात्कार हमने किया, मतलब उनके साथ प्रश्नों की चर्चा की। तो इस प्रकार हमारा लेसन नंबर फाइव बच्चे के यानी बाल मन के सवाल और जवाब डॉक्टर अब्दुल कलाम के, ये प्रकरण हमने साक्षात्कार के रूप में यहाँ आपके भी प्रश्न होंगे, आप भी अपने जो भी शिक्षकगण हैं या आचार्य हैं, प्रिंसिपल हैं, अपने माता-पिता हैं, उनसे कोई भी प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हो। आपकी जिज्ञासा वृत्ति समझ सकते हैं हम, और इसीलिए आपकी ज्ञान की वृद्धि करने के लिए आप ऐसे ही प्रश्न पूछे, उसका उत्तर प्राप्त कीजिए और आप भी विकास के क्षेत्र में आगे बढ़िए। धन्यवाद।